हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? सो गाइस आज के इस वीडियो में हम EvoFox Xteam gaming combo set का अनबॉक्सिंग करेंगे। बट इससे ज़्यादा बेटर भाई मैं आप लोगों के लिए एक न्यू एप्लीकेशन लेके आ गया हूँ यार। मतलब ये एप्लीकेशन लिटरली नेक्स्ट लेवल है। तो इसमें आज मैं आप लोगों को इसका पूरा फुल कंप्लीट ट्यूटोरियल देने वाला हूँ कि कैसे इसको आप लोगों को यूज़ करना है। और ये एप्लीकेशन आप लोगों को प्ले स्टोर पे फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिल जाएगा। Panda mouse pro paid application है, अराउंड वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का अभी बिक रहा है। बट यहाँ पे अभी आप लोगों को ये एप्लीकेशन एकदम फ्री देखने को मिल जाता है। और इसमें बहुत सारे फीचर है, लाइक इसमें मैक्रो का भी फीचर देखने को मिल जाता है। तो ये सब हम लोग आज टेस्ट करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है, तो चलो फटाफट से इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। एंड इंस्टॉल करने के बाद इसका पूरा फुल ट्यूटोरियल देखते हैं कि ये एप्लीकेशन कैसा है। इसका नाम तो GG Mouse Pro है, तो देखते हैं ये गुड गेम माउस प्रो है भी या फिर नहीं है। ओके, तो यहाँ पे मैंने इसे इंस्टॉल भी कर लिया और इसको दस हज़ार लोगों ने डाउनलोड किया और सभी ने फाइव स्टार रेटिंग भी दिया है। तो देखते हैं कि ये कैसा एप्लीकेशन है। और इसे भी हमें एक्टिवेट करना होता है और ये सिंगल फ़ोन Activation भी सपोर्ट करता है। तो इसके लिए हमारा वाईफाई से डिवाइस कनेक्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वायरलेसली इसे हम एक्टिवेट कर सकते हैं। तो एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे हमें दो मेथड मिलता है। इसमें वायर्ड अपने कंप्यूटर या पीसी से भी कर सकते हैं या फिर हम वायरलेस भी कर सकते हैं। तो मैं वायरलेस आप लोगों को ट्यूटोरियल बताऊंगा। लाइक अभी देखो ऑटोमेटिक ये वायर्ड मोड पे रहता है। तो सेकंड साइड में जाना है और यहाँ पे आप लोगों को एक वायर्ड कंप्यूटर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे क्लिक करके वायरलेस पे सेलेक्ट कर लेना है। ओके, अगर आपका फोन एंड्रॉइड इलेवन है या फिर उसके ऊपर वाला वर्जन है तभी आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आप हम करते हैं एक्टिवेट। एक्टिवेट में जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पे वीडियो ट्यूटोरियल देखने के लिए बोलेगा। मैं यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। यहाँ से सबसे पहले डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करना होगा। ओके, तो डेवलपर ऑप्शन में यहाँ पे सबसे पहले तो इनेबल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरा अभी पहले से ऑन नहीं है। तो यहाँ पे अभी मेरा देख लो स्पेसिफिकेशन एंड्रॉइड फोर्टीन है। तो इसमें वायरलेस इजीली यहाँ पे हम वायरलेसली इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिस्टम में यहाँ पे जाके हम बिल्ड नंबर पे क्लिक करके सबसे पहले डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर लेते हैं। इजीली आप लोग भी developer option M I U I version पे या फिर बिल्ड नंबर पे क्लिक करके इजीली एक्टिवेट कर सकते हो। ओके, एंड यहाँ पे उसके बाद यहाँ में U S B debugging developer option से ऑन करना होगा और साथ में वायरलेस डिबगिंग भी ऑन करना है। ओके, और यहाँ पर अभी मैं सबसे पहले तो यूएसबी डिबगिंग को ऑन कर लेता हूँ एंड स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहीं पे हमें वायरलेस डिबगिंग का भी ऑप्शन आएगा, तो हम इसे भी ऑन कर लेते हैं। और यहाँ पे अभी मैं जो यूज़ कर रहा हूँ मेरा फ़ोन है वीवो टी वन। तो यहाँ पे वीवो वाले जितने भी स्मार्टफोन है उसमें भाई स्प्लिट स्क्रीन सेटिंग का नहीं होता है, तो इसीलिए यहाँ पे हमें एक और सेटिंग करना है। लेकिन यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन में जब आप लोग स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को allow screen overlays on settings का ऑप्शन मिलेगा। ओके, आपको इसे ऑन कर लेना है। एंड जैसे आप लोग इसको ऑन करते हो तब जाके आप लोगों का यहाँ पे पॉपअप आइकन आ जाएगा, जिसके थ्रू आप लोग पेयर कर सकते हो वायरलेसली और एक्टिवेट कर सकते हो। और एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे थर्ड नंबर पे ऑप्शन मिलता है। तो इससे पहले हमें एक परमिशन इसे देना होगा, तो वो है डिस्प्ले ओवर अदर्स ऐप का। ओके, तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ये परमिशन दे देता हूँ। और भाई वीवो वाले फ़ोन में स्प्लिट स्क्रीन ऑन नहीं होता है, इसी का ये बेस्ट सोल्यूशन है। यहाँ पे आप लोग वीवो फ़ोन है तो भी आप इसे ईजिली एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पर देखो जैसे मैंने स्प्लिट स्क्रीन को ऑन करके किया तो ये तो स्प्लिट स्क्रीन सपोर्ट करता नहीं है, तो इजीली ये नहीं वर्क करेगा। तो यहाँ पे हमें इसे अनटिक करना है एंड फिर से यहाँ पे पेयर का ऑप्शन है उसे क्लिक करना है। यहाँ पर देखो ऊपर पॉपअप आइकन भी आ चुका है हमें यहाँ पे एंटर करने के लिए। तो यहाँ पे ये देखो ये रहा मेरा पॉपअप आइकन, जिसके थ्रू हम एंटर करके पेयरिंग कोड और पोर्ट उसके बाद हम एक्टिवेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे वायरलेस डिबगिंग में चले जाता हूँ, pair device with pairing code पे क्लिक करके यहाँ पे ये रहा मेरा pairing code and port. Okay, तो यहाँ पे मैं इसे ईजिली अपने पेयरिंग कोड में पेयरिंग कोड एंड पोर्ट में पोर्ट को एंटर कर देता हूँ। और इसमें आप लोगों को मिनी कीबोर्ड भी <laughs> देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पे हम ईजिली इससे ही टाइपिंग कर सकते हैं। तो मैं भी यहाँ से इसे फटाफट से टाइपिंग कर लेता हूँ एंड उसके बाद करते हैं एक्टिवेट। तो यहाँ पे एट फोर नाइन ये हो गया मेरा, और यहाँ पे डायरेक्ट मैं एक्टिवेट पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर देखो एक्टिवेटेड करके ऑप्शन आ चुका है। और यहाँ पे अभी मैं फिर से एक्टिवेट पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो सारा जो रेड था वो सब ग्रीन हो चुका है और हमारा ये कनेक्ट हो चुका है, लाइक एक्टिवेट हो चुका है। और करंट डिवाइस में सॉफ्टवेयर ग्लोबल का ऑप्शन आ चुका है। ओके, जैसे कोई कन्वर्टर हम लोग कनेक्ट करके, तो ऐसा नहीं है हमें इसे एक्टिवेट ही किया है। और यहाँ पे हमें तीन परमिशन और देना होगा, तो मैं इन दोनों तीनों को भी परमिशन अलाउ कर देता हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पे हम फाइनली ऐड गेम पे क्लिक करके यहाँ पे मैं अपना गेम ऐड करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं free fire का गेम प्ले ट्यूटोरियल करने वाला हूँ, तो यहाँ पे मैं free fire को ऐड कर लेता हूँ। इसमें आप लोग चाहो तो बीजीएमआई भी प्ले कर सकते हो, कॉल ऑफ ड्यूटी प्ले कर सकते हो, या फिर जो भी सर्वाइवल्स गेम है वो आप लोग इसमें प्ले कर सकते हो। तो इसके लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले तो ओटीजी को ऑन कर लेता हूँ कीबोर्ड माउस को अटैच करने के लिए। और इस एप्लीकेशन को भी यूज़ करते हुए आपका आईडी ban नहीं होगा, आप अपने मेन अकाउंट से इसमें गेम प्ले कर सकते हो और आपका आईडी बिल्कुल ही ban नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट सेफ रहेगा। यहाँ पर देखो मैंने अपना मेन अकाउंट लॉगिन किया हुआ है और उसी में मैं गेम प्ले करने वाला हूँ। एंड अब कर लेते हैं हम अपने gaming keyboard mouse combo set का अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पे अगर आप लोग एक new gaming keyboard and mouse purchase करना चाहते हो आरजीबी वाला, तो अब मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि ये EvoFox Xteam वाला कीबोर्ड माउस कॉम्बो ही परचेस करो, because ये अभी बहुत ही अच्छे प्राइस में मिल रहा है। इसका price only one thousand forty nine rupees है। तो इसके इस प्राइस रेंज के हिसाब से ये मेरे को बहुत अच्छा लगा और इसका फीचर भी नेक्स्ट लेवल है, तो आप लोग इसे परचेस कर सकते हो। लिंक मैं आपको इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, और यहाँ पर देखो तो मैंने इसका पूरा फुल्ली ट्यूटोरियल वीडियो तो ऑलरेडी बनाया हुआ है, अनबॉक्सिंग वीडियो की इसमें क्या क्या फीचर आपको देखने को मिलता है और क्या क्या चीज़ें की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे सबसे मेन तो देखो यहाँ पे आप लोग फोर पोर्ट यूएसबी आप में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन करते हो यार, मतलब आप लोग कमेंट करते हो कि कीबोर्ड माउस वर्क नहीं कर रहा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वही आप लोग यूज़ करो। फोर पोर्ट यूएसबी अब उसी में प्रॉब्लम रहता है, तभी आपका एक डिवाइस कनेक्ट होता है तो दूसरा नहीं, दूसरा होता है तो एक नहीं। ओके, यहाँ पर दोनों कीबोर्ड माउस एक साथ कनेक्ट करने के लिए यूएसबी फोर पोर्ट हब को ही आप लोगों को अच्छे से चूज़ करना होगा। जो मैं यूज़ कर रहा हूँ मैं रिकमेंड करूँगा कि वही यूज़ करो, तब जाके यह परफेक्टली वर्क करेगा। ओके, तो यहाँ पे मैं अपने कीबोर्ड माउस को भी अटैच कर लेता हूँ अपने फ़ोन से, और यहाँ पे मैंने जैसे ही अटैच किया वैसे देखो तो कीबोर्ड में भी लाइटिंग आ चुका है और माउस में भी लाइटिंग आ चुका है और दोनों एक साथ कनेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पे मैं माउस पैड भी रख लेता हूँ, और ये मैंने अपना <laughs> सेपरेटली बाय किया था, बहुत दिन पहले मैंने इसे बाय किया था माउस पैड को, वही मैं अभी यूज़ करने वाला हूँ। और यहाँ से हम करते हैं अपने गेम को लॉन्च। और यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा मैंने जो बैकग्राउंड में अपने free fire को रन किया हुआ था वही यहाँ पे ये डायरेक्ट प्ले हुआ। तो यहाँ पे आईडी ban बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि इसमें क्लोन करके ये वर्क नहीं करता, ये डायरेक्ट हमारा मेन अकाउंट को डिटेक्ट करके डायरेक्ट हमारा वहीं से गेम प्ले हो जाता है। तो मैं सबसे पहले स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा देता हूँ की मैप के लिए। फाइनली मैंने यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा दिया, जिसके थ्रू आप लोगों को अब क्लियर नज़र आएगा कि मैं क्या क्या कैसे की मैप कर रहा हूँ और हैंड कैम भी आप लोग नीचे देख सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कस्टम एचयूडी में चले जाता हूँ एंड अब हम करेंगे यहाँ पे की मैपिंग। की मैपिंग करने के लिए यहाँ पे आइकन पे डबल क्लिक करके सिलेक्टर पे चले जाना है और क्रिएट पे क्लिक कर देने। एंड जैसे आप लोग क्रिएट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दो तरीके से आप की मैप कर सकते हो, ऐड के बटन पे क्लिक करके भी, और या फिर आप लोग माउस का लेफ्ट बटन दो बार क्लिक करोगे तो एक एम्प्टी की मैप आ जाएगा। उसके बाद आप लोग जो भी की बाइंड करना चाहो वो कर सकते हो। तो ये मुझे सबसे बेस्ट लगा। यहाँ पे पोजीशन पे रखो, डबल क्लिक करो माउस का, उसके बाद एक बटन आ जाएगा, बस वहाँ पे जो भी की मैप करना है वो की मैप कर दो, बहुत ईजी है। ओके, यहाँ पे इसी तरीके से मैं यहाँ पे की मैप करता हूँ। यहाँ पर देखो फायर के लिए भी मैं यहाँ पे वही यूज़ किया, यहाँ पे डबल क्लिक किया, एक बटन आ गया, उसके बाद जो भी की यूज़ करना चाहा मैं वो टैप कर दिया, तो यहाँ पे की मैप हो चुका है इजीली। तो यहाँ पे इसी तरीके से आप लोग की मैप कर सकते हो। और यहाँ पर देखो मैं गलती से यहाँ पे व्यू वाला ले आया और डब्लू जैसे प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे ये ये बेस्ट है कि यहाँ पे डब्ल्यू ए डी एस सेलेक्ट करने के लिए जॉयस्टिक के लिए यहाँ पे ऑप्शन आता है। तो मैं यहाँ पे जॉयस्टिक सेलेक्ट करके यहाँ पे ये रख देता हूँ, तो यहाँ पे ये मेरा जॉयस्टिक वाला हो गया। तो सबसे पहले मैं इसे कट कर देता हूँ और यहाँ पर देखो डबल क्लिक करके माउस को मूव करोगे तो यहाँ पे व्यू वाला आ गया, देख रहे हो ये कन्वर्टर में ऐसा ऑप्शन रहता है। तो इसी लिए मैं बोला कि ये एप्लीकेशन बेस्ड है, लाइक कन्वर्टर आप लोग इसको बोल सकते हो। और यहाँ पे कन्वर्टर की तरह ही यहाँ पे पूरा फुल इंटरफेस मिलता है। लाइक मुझे एक चीज़ याद आ रहा है, लाइक यहाँ पे आप लोग देखो तो इसमें <laughs> थोड़ा बहुत फ्लाइट जी क्यू वन का जो इंटरफेस था वैसा ही मुझे ये दिख रहा है। तो यहाँ पे मैं तो अभी नॉर्मली की मैप कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं ज़्यादा एडवांस की मैप नहीं करूँगा, बस मुझे इसमें कुछ चेकिंग करना है, टेस्टिंग करना है एंड उसके बाद यहाँ पे अगर ये बेस्ट रहा तो मैं पूरा फुल की मैप करूँगा। तो यहाँ पे मैं अभी नॉर्मली की मैप कर लिया एंड अब चलते हैं ट्रेनिंग ग्राउंड में एंड उसके बाद यहाँ पे हम इसमें और भी की मैप टेस्ट करने वाले हैं। लाइक इसमें सबसे मेन है मैक्रो, तो मैक्रो भी इसमें हम चेक करेंगे कि क्या मैक्रो इसमें परफेक्ट है या फिर नहीं। तो उससे पहले हम यहाँ पे सेंसी चेक करने वाले हैं कि सेंसिटिविटी इस एप्लीकेशन का कैसा है।
Free Fire India is set in a virtual world. It's not based on the real world.
और यहाँ पर अभी आप लोग देखो तो इसमें बहुत सारे और भी ऑप्शंस मिलते हैं, उन सभी को भी एक्सप्लोर करेंगे।
Don't worry if you're eliminated. Respawn awaits.
सबसे पहले तो एडिटर में चले आते हैं और यहाँ पर देखो तो आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे फोकस का भी एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे फोकस पे देखो तो यार ये कुछ अलग ही है, ये लॉक वाला हो सकता है कि मैप लॉक कर सकते हो। और यहाँ पर मेन ये देखो कि हमारा माउस कर्सर कहीं भी हाइड करे वो सिंगल क्लिक में ही मिड में आ जाता है। यहाँ पे जितने भी कन्वर्टर्स है वो सब ऐसा ही वर्क करता है, या फिर पीसी का एमुलेटर ब्लू स्टैक्स भी ऐसा ही वर्क करता है यार। मतलब यहाँ पे आप लोगों को बहुत अच्छा फीचर देखने को मिल रहा है। Panda Mouse Pro में भी है, अगर आप लोग माउस कर्सर कहीं भी हाइड एंड शो करते हो तो बीच में आने के लिए दो बार हाइड एंड शो करना पड़ता है, बट इसमें यहाँ पे सिंगल टाइम में ही आ जाता है पीसी के तरह। तो ये इसमें बेस्ट लगा। और अगर सेंसी की बात करें तो भाई सेंसिटिविटी भी इसमें बेस्ट है। यहाँ पे आप लोग कन्वर्टर के हिसाब का, कन्वर्टर के लेवल का यहाँ पे सेंसिटिविटी बोल सकते हो। और हेडशॉट भी देखो तो भाई कितना नेक्स्ट लेवल लग रहा है, बस इसमें प्रैक्टिस की ज़रूरत है और उसके बाद आप लोग इसमें हेडशॉट लगा पा लगा सकते हो। और मैं यहाँ पे अभी डिफॉल्ट सेटिंग पे खेल रहा हूँ, यहाँ पे मैंने कुछ भी अपना सेटिंग लाइक सेंसिटिविटी अभी तक सेट नहीं किया, जो अभी डिफ़ॉल्ट में मुझे मिला मैं उसी में खेल रहा हूँ। बस इसमें चेक कर रहा हूँ कि कुछ स्टक तो नहीं हो रहा, कहीं पे कुछ जॉयस्टिक इशू तो नहीं हो रहा। भाई ऐसा कुछ भी नहीं मिला अभी तक। अभी तक आप लोग देख रहे हो यहाँ पे बॉडी लग रहा है, बट यहाँ पे ये परफेक्ट सेंसी वर्क कर रहा है। यहाँ पे जब आप लोग सेटिंग कर लोगे, प्रैक्टिस करोगे, तब जाके आप लोगों का हेडशॉट नेक्स्ट लेवल लगेगा। और इसका सेंसी का बात करें तो भाई लिटरली नेक्स्ट लेवल है, आप लोग इसमें गेम प्ले कर सकते हो। क्योंकि एक बंदे का मुझे कमेंट आया था, मैंने कम्युनिटी पोस्ट किया था, तब उस बंदे ने मुझे बोला कि भाई इसका सेंसी बहुत बेकार है, तो ऐसा नहीं है, देखो अभी सेंसी बहुत अच्छा चल रहा है। और इसके साथ अगर हम लोग इसके सेटिंग्स में जाए तो यहाँ पे आप लोग माउस का पुलिंग रेट भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पर देख रहे हो, लाइक यहाँ पे आपका माउस जो भी हर्ट्ज का पुलिंग रेट सपोर्ट करता है तो उसके लेवल का आप लोग यहाँ पे सेट कर सकते हो। मैं इस पर भी जल्द एक माउस रिव्यू वीडियो बनाने वाला हूँ। और यहाँ पर देखो तो एक माउस क्रेजी टैप हॉट की है, तो यहाँ पे मुझे जैसा लग रहा है कि माउस का कर्सर हाइड एंड शो जो करते हैं उसके लिए यहाँ पे एक की मैप की बाइंड कर सकते हैं। और इन सभी चेंजेस को आप लोग यहाँ पे अपने स्टाइल्स पे सेट कर सकते हो, लाइक एक सेटिंग एक पे, दूसरे सेटिंग दूसरे पे, तो ये सब आप लोग यहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे मेन तो मैं यहाँ पे एक की बाइंड कर देता हूँ, मुझे लगता है मैं कंट्रोल बाइंड करता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं कंट्रोल टैप कर देता हूँ अपने कीबोर्ड से, एंड चलो यहाँ पे एल की हो चुका है कंट्रोल। और यहाँ पे मैं कट करता हूँ एंड एल प्रेस करता हूँ, ये माउस कर्सर नहीं हाइड हुआ। यहाँ पे ये माउस का मिड बटन से ही हाइड हो रहा है, तो इसका मतलब ये वो वाला सेटिंग नहीं था जो मैं सोच रहा था। लाइक मुझे लगा कि जो mouse cursor hide and show होता है वो यहाँ से इसका की मैप चेंज कर सकते हैं, बट ये वाला नहीं है, तो इसीलिए हम इसे क्लियर कर देते हैं, क्योंकि ये मुझे लगता है कि कुछ और ही होगा। तो इन सभी को मैं अलग वीडियो में सेपरेटली इन सभी को एक्सप्लोर करूंगा। और यहाँ से देखो तो माउस का कर्सर का साइज़ है वो भी आप लोग छोटा बड़ा कर सकते हो, तो ये मुझे बेस्ट लगा। यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे माउस कर्सर भी कस्टमाइज़ कर सकते हो, ये नहीं कि हाँ भाई ये यूज़ कर लो माउस कर्सर वो यूज़ कर लो, ऐसा नहीं है। इसमें एक ही माउस कर्सर है, आप लोग इसे ही कस्टमाइज़ कर सकते हो। और यहाँ पर देखो पुलिंग रेट ये बेस्ट लगा मुझे, इससे आपका सेंसी बहुत स्मूथ होता है, बट वैसा माउस होना चाहिए। तो मैं माउस पे भी वीडियो बनाऊंगा तब जाके आप लोगों को ये समझ आएगा। ओके, और वहीं पे अगर हम सेंसिटिविटी का अगर बात करेंगे, सेंसिटिविटी में हम क्या-क्या कस्टमाइज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे व्यू पे डबल क्लिक करेंगे तब जाके हमारा सेंसिटिविटी का पूरा फुल खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर अभी आप लोग देखो तो डिस्प्ले हॉट की यही है लग रहा मुझे, और यहाँ पे पूरा फुल इंटरफेस देख रहे हो। तो यहाँ पे आप लोग सेंसिटिविटी भी इसका एक्स एंड वाई ईजिली मतलब कस्टमाइज़ कर सकते हो, अपने हिसाब से सेट कर सकते हो जो भी आपको सही लगे। तो ये मुझे बेस्ट लगा। और यहाँ पर अभी आप लोग देखो तो बहुत सारे सेंसिटिविटी मिलता है, तो मैं इसे डिफ़ॉल्ट ही रहने देने वाला हूँ। और ये रहा जो डिफ़ॉल्ट, सॉरी ये जो है ना डिस्प्ले हॉट की, यही है मेरे ख्याल से जो माउस का कर्सर है वो हाइड एंड शो करने वाला, वो वही है। माउस एम इसमें ऑलरेडी सेट है, बट यहाँ पे मैं कंट्रोल सेट कर देता हूँ। और यहाँ पे जो डिस्प्ले पोजीशन है वो सेंटर में ऑटोमेटिक आ जाता है, मैं वही रहने देता हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ से सेव करता हूँ एंड कंट्रोल, ये देखो अब हुआ ना परफेक्ट वर्क। यहाँ पर देख रहे हो लाइक माउस का जो मिड बटन से mouse cursor hide and show होता था वो हम लोग यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने कंट्रोल कीबोर्ड का रख दिया और उसके थ्रू अब हमारा नेक्स्ट लेवल गेम प्ले होगा। और भाई लिटरली सेंसिटिविटी नेक्स्ट लेवल है।
और अब यहाँ से हम सोच रहे हैं कुछ मैक्रो लगाने के लिए। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे जो सिटअप रन का जो हमारा मैक्रो है उसे मैं लगाता हूँ। तो मैक्रो पे चले जाना है एंड उसके बाद यहाँ पर देखो तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, यहाँ पे सबको वैसा ही रहने देना है। और इसमें जो ये टाइप देख रहे हो, ये जो की डाउन है, की अप है, लूप है, डाउन एंड अप है। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से ये जो लूप है वो रहा हमारा फास्ट इमोट लगाने के लिए वर्क करेगा। लाइक यहाँ पे प्रेस किए रहो तो ये perfectly tap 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 होता रहेगा। तो यहाँ पे मैं मैक्रो ऑपरेशन पे चले जाता हूँ, टैप का मैं यहाँ पे बटन ऐड करूँगा तो एक ऐड कर लिया एंड उसके बाद इसका मिनिमम जो वैल्यू है वो हंड्रेड है एंड एक एक और टैप कर लेते हैं और यहाँ पे इसका मैं एकदम हल्का सा बढ़ाने वाला हूँ। लाइक यहाँ पे इसे टेन, हाँ टेन रखते हैं, चलो फर्स्ट टाइम टेन रख के यहाँ पे सेट करते हैं एंड देखते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पे एडिट पोजीशन पे चले आना है, तो यहाँ पे दो मैक्रो लगाए, यहाँ पे दो आ गया, यहाँ पे एक को मैं सिटअप पे रख देता हूँ एंड सेकंड को यहाँ पे मैं रन पे रख देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे स्प्रिंट पे रख दिया। उसके बाद यहाँ पर देखो तो ये हमारा पूरा फुल्ली मैक्रो लग चुका है। बस वही टाइमिंग पे मैं यहाँ पे सेव करता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे मैं माउस से हाइड करके ये देखो परफेक्ट वर्क कर रहा है। लाइक यहाँ पे हंड्रेड मिनिमम है एंड मैक्सिमम तो बहुत सारा हो सकता है टाइमिंग, बट यहाँ पे टाइमिंग भी कस्टमाइज कर सकते हो। और इसके थ्रू आप लोग यहाँ पर देखो तो मेरा सिटअप रन बहुत ईजिली वर्क कर रहा है, crouch and run easily work कर रहा है। और यहाँ पे ये जो रहता है वो मेरे ख्याल से बेस्ट है, बिकॉज मुझे रन करने में बहुत सारा प्रॉब्लम होता, तब जाके मैं ये मैक्रो यूज़ करता हूँ रन करने के लिए। चाहो तो आप लोग फास्ट इमोट के लिए भी यूज़ करो या फिर आप लोग चाहो तो ग्लूवॉल के लिए यूज़ करो, बट यहाँ पे मैं फास्ट इमोट के लिए देखता हूँ कि इसमें सबसे फास्ट कितना मैक्रो हो सकता है। तो यहाँ पे मैं चले जाता हूँ सबसे पहले तो एडिट मैक्रो में, और उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन, टैप है, प्रेस रिलीज है। तो प्रेस रिलीज मेरे ख्याल से हो सकता है कि प्रेस किए रहो और वो रिलीज होता रहे लाइक। तो यहाँ पे स्लिप का भी ऑप्शन है, तो यहाँ पे ये सिंगल टैप पे हो सकता है ये। ओके, तो यहाँ पे सिंगल टैप करके भी हम लोग कर सकते हैं। तो ये मेरे ख्याल से हमें बाद में देखना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे हो सकता है तो ये इसमें कुछ प्रॉब्लम भी मुझे फेस हो। तो मैं तो आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि इसका जितना भी अपडेट है मैं वो सेकंड चैनल पे अपलोड करूंगा, तो उसका वो चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, वहाँ से आप लोग वो वीडियो देख सकते हो। ओके, इसका जितना भी अपडेट आएगा वो सब मैं वहाँ पे आप लोगों को बताया करूँगा। तो यहाँ पे ये जो प्रेस एंड रिलीज़ है इसका यहाँ पे देखो तो यहाँ पे ये हम एक ही रख सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले तो इसे एक को ही सेट कर देते हैं एंड यहाँ पर हमारा गेम भी बैक हो गया। और यहाँ पे स्लीप ये हंड्रेड सेकेंड है तो मिनिमम है, तो इस, इतना ही रखते हैं एंड इसे सेव करके यहाँ पे हम फिर से ट्रेनिंग ग्राउंड में चले जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं ट्रेनिंग ग्राउंड लगा लेता हूँ एंड उसके बाद हम इस की मैप को टेस्ट करेंगे और फास्ट इमोट इसमें देखना होगा कि भाई कितना फास्ट ये लगा सकता है।
Free Fire India is set in a virtual world.
तो यहाँ पे सबसे पहले मैं एडिट कर देता हूँ एडिट पोजीशन पे।
It is not based on the real world. Don't worry if you're eliminated.
अरे यार ये free fire इंडिया मुझे दिख ही नहीं रहा कि मेरा इमोट वाला सेक्शन कहाँ पे था।
Respawn awaits.
फिर से मैं यहाँ से इसे सेव करके हटाना होगा यार। चलो यहाँ से सेव कर देते हैं, डन कर देते हैं। अरे हट जाए यार, चलो अब यहाँ पे ये रहा, ये रहा हमारा माउस का, सॉरी ये इमोट वाला सेक्शन। तो अब मैं फिर से जाता हूँ सेटिंग में। अरे कहाँ कहाँ जा रहा हूँ मैं, चलो एडिटर पे जाना है, एडिटर, एंड उसके बाद यहाँ पे ये रहा मेरा macro, edit and edit position. तो यहाँ पे आप ये देखो, ये रहा मेरा मैक्रो का। अब इसे मैं इमोट वाले सेक्शन पे रख देता हूँ, डन कर देता हूँ। एंड अब यहाँ से मैं सेव करके इसको प्रेस करता हूँ। नहीं यार, ये सिंगल क्लिक हो रहा, नहीं ये सिंगल क्लिक पे ही हो रहा है। तो यहाँ पे अभी मैं इसको रखने वाला हूँ, लाइक यहाँ पे जो नॉर्मल जो मैक्रो होता है मैं वही यूज़ करने वाला हूँ। तो डबल टैप करते हैं, टी को की बाइंड करते हैं एंड उसके बाद इसके सेटिंग में जाते हैं। मैक्रो लगाने के लिए आप लोगों को भी यही सब प्रोसेस फॉलो करना होगा। इस पर डबल क्लिक करो एंड उसके बाद मैक्रो पे चले जाओ, एडिट ऑपरेशन एंड यहाँ पे टैप का दो की ले लेना है एंड उसके बाद एडिट पोजीशन पे आके यहाँ पे दोनों को सेट करना है, एक को जहाँ भी टारगेट हो सेकंड भी टारगेट पे रख देना है एंड उसके बाद सेव कर देते हैं। और इसका टाइमिंग एकदम मिनिमम रखते हैं, उसको टेन कहते हैं, इसको फाइव करते हैं। फाइव मेरे ख्याल से बेस्ट रहेगा और इसे मैं फाइव पे ही इसे सेट करने वाला हूँ। तो चलो यहाँ पे डन कर देते हैं। और ये जो की टाइप है इसे मैं लूप पे रखता हूँ, लाइक ये यहाँ पे बार बार ये रिपीट होता रहे। तो इसके बाद मैं यहाँ से सेव करता हूँ इसको एंड उसके बाद अरे यार ये अभी भी वर्क नहीं कर रहा, ये क्या है? मतलब स्क्राउच रन तो ये परफेक्ट वर्क किया, अब ये वर्क नहीं करता रहा। हो सकता है कि इसका कुछ टाइमिंग में प्रॉब्लम, अरे ये पोजीशन का ये कुछ प्रॉब्लम आ गया। तो यहाँ पे हमें इसका पोजीशन भी चेंज करना होगा। लाइक यहाँ पे मेरा जो पोजीशन है इसका वो मैं थोड़ा इधर उधर कर दिया हूँ, हो सकता है तो इसीलिए ये प्रॉब्लम आ रहा होगा। तो एडिट पोजीशन ये देखो, मैंने बोला था कि ये इसीलिए ऐसा हो रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको सबसे पहले सेट कर लेता हूँ एंड अब यहाँ से डन करते हैं। और ये यहाँ पे मैंने की डाउन पे रखा हुआ था तो यहाँ पे ये टैप टैप वर्क करेगा, बट यहाँ पे अब मैं इसे लूप पे रखने वाला हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे हमारा ये परफेक्ट वर्क करेगा। लो हमारा गेम भी हो चुका है बैक। तो चलो सबसे पहले हम यहाँ से इसका ये कर लेते हैं मैक्रो को डबल क्लिक एंड उसके बाद यहाँ पे एक की टाइप है उसको मैं लूप पे कर देता हूँ एंड यहाँ पे ये मेरा बहुत ज़्यादा जल्दी हो रहा था, इसको मैं एकदम मिनिमम कर देता हूँ, वो हंड्रेड है तो ये हंड्रेड वन एकदम फास्ट इमोट लगाना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे मैं ये सेट कर चुका हूँ एंड अब देखते हैं क्या हमें इसमें पीसी लेवल का इमोट लगा सकते हैं या फिर नहीं। नहीं यार ना, इमो पीसी लेवल का इमोट इसमें नहीं लग पा रहा है और कन्वर्टर लेवल का इमोट भी नहीं लग पा रहा है। हो सकता है ये सब अपडेट के साथ फिक्स कर दिया जाए। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इसका जितना भी अपडेट आएगा वो सब मैं अपने सेकंड चैनल पे अपलोड क्या करूंगा वीडियो, जिसके थ्रू आप लोगों को पता चले कि हाँ कौन सा अपडेट आया और उस अपडेट में कौन से प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मिला, वो सब मैं सेकंड चैनल पर अपलोड करूँगा वीडियो। ओके, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग उस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। अभी जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसके बाद एक और अपडेट ऑलरेडी आ चुका है, यहाँ पे मैं वो वाला वीडियो हो सकता है तो कल या परसों मैं उस सेकंड चैनल पे अपलोड कर दूंगा, तो आप लोग ज़रूर से चेकआउट कर लेना उस चैनल को, तभी जाके आप लोगों को वो प्रॉपर पता चल सके कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आ चुका है और फास्ट इमोट कब तक इसमें आएगा। और अभी तक तो यहाँ पे ये परफेक्ट वर्क कर रहा है। तो चलो हम यहाँ से अब सबसे पहले सेंसिटिविटी सेट कर लेते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे कुछ हेडशॉट पे प्रैक्टिस कर लेते हैं क्योंकि हमें गेम प्ले भी करना है। और मैं देखो यार, अगर आप लोग हेडशॉट टिप्स एंड ट्रिक्स मांगोगे तो मैं यही बोलूँगा कि सबसे पहले आप लोग प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करोगे तभी जाके आप लोगों का गेम प्ले इंप्रूव होगा तब जाके आप लोग अच्छे हेडशॉट्स लगा सकते हो। अभी देखो कितना नेक्स्ट लेवल हेडशॉट लग पा रहा है। बट यहाँ पे अगर आप लोग स्टार्टिंग कर रहे हो तब डायरेक्ट आप लोग वन शॉट मत खेलो, यहाँ पे आप लोग यूएमपी का यूज़ करो। यूएमपी जब जितना आप लोग एसएमजी गन्स यूज़ करोगे या फिर एआर गन यूज़ करोगे, लाइक उसमें वन शॉट वाला नहीं, वुडपिकर ये सब नहीं, आप लोग एके यूज़ करो, स्कार यूज़ करो, एक्सएम एट यूज़ करो, तब जाके आप लोग उस पर प्रैक्टिस करो, ड्रैग लगाओ, तब जाके अगर आप लोगों का उस पर अच्छे हेडशॉट लगे, लाइक अभी आप लोग देख रहे हो यहाँ पे मेरा कितना नेक्स्ट लेवल यूएमपी चल रहा, तभी जाके मेरा वन शॉट भी परफेक्ट वर्क कर रहा है, तभी आप लोग यहाँ पे गेम प्ले अच्छे से खेल पाओगे। तो आप लोग बस प्रैक्टिस करो, एस एम जी गन्स हो सके तो जितना हो सके उतना चलाओ, तब जाके आप लोग परफेक्ट गेम प्ले निकाल सकते हो, अच्छा प्रैक्टिस कर सकते हो, तब जाके आप लोग वन शॉट खेलो, तब जाके आप लोगों का गेम प्ले इंप्रूव होगा। तो मैं यहाँ से अब मैं फुल मैप गेम प्ले करता हूँ। लाइक सबसे पहले तो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन, तो यहाँ पे मैं केली ले लेता हूँ, इसका तो कोई ज़रूरत है नहीं। तो चलो यहाँ पे मैं यहाँ पे फुल मैप स्टार्ट करता हूँ, ओके। और हाँ वो वन फायर ले लेता हूँ। चलो अब मैं ऐसे full map game play start करता हूँ। अब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी ऑफ कर देता हूँ, डायरेक्ट हैंड कैम पे आ जाते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं गेम के अंदर और यहाँ पे मैं खेल रहा हूँ सोलो रैंक गेम। तो यहाँ पे आप लोग अभी देखो तो मैं बहुत सारे इसमें सेटिंग किया। लाइक इस एप्लीकेशन का अगर आप लोग कंक्लूजन बोलोगे तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि Panda Mouse Pro अभी पेड एप्लीकेशन है और उसको अगर आप लोग फ्री में इंस्टॉल करते हो तब आप लोगों को उसमें बहुत सारे बग्स आते हैं। लाइक उसमें सबसे मेन है एप्लीकेशन नॉट लाइसेंस वाला, अगर वो बग है तब तो भाई उसमें बहुत सारा टाइम लग जाता है उसको सॉल्व करने में। लाइक वो सॉल्व होता ही नहीं है, वो लाइक डाटा ऑफ करो, रिट्राई रिट्राई करो, उसके बाद यूज़ करो, ऐसा बहुत बेकार लगता है। आप लोग गेम के अंदर भी जाते हो तो जो Panda Mouse Pro का आइकन है वो ऑटोमेटिक गायब हो जाता है। लाइक एंड्रॉयड 12, 13 या 14 है तब आप लोगों को ये प्रॉब्लम आता है, Panda Mouse Pro का आइकन ही हट गया, माउस कर्सर आता ही नहीं हाइड एंड शो करने से, ये सब प्रॉब्लम है। तो उससे तो मैं इस एप्लीकेशन को बहुत ही ज़्यादा बेटर बोलूँगा, because इसका रीज़न है यहाँ पे ये एप्लीकेशन सबसे मेन फ्री है। फ्री के साथ साथ इसमें बहुत सारे फीचर्स है जिसका यूज़ आप लोग कर सकते हो गेम प्ले इंप्रूव करने के लिए। और यहाँ पे मुझे तो ये लगता है कि यार इसका जो एप्लीकेशन का जो ओवरव्यू है वो एक कन्वर्टर की तरह है, फ्लाइट जी क्यू वन की तरह। हो सकता है ये अपडेट आके आके ये भी बहुत नेक्स्ट लेवल एप्लीकेशन बन सकता है। इसका मैक्रो भी फिक्स हो सकता है, फास्ट रिमोट भी लगा सकते हो और बहुत कुछ इसमें कर सकते हो। इसमें भी आप लोग गेम प्ले नेक्स्ट लेवल कर सकते हो। और हो ये भी हो सकता है कि फीचर में इस इस एप्लीकेशन का प्राइस भी रख दिया जाए, लाइक इसको पेड एप्लीकेशन बना दिया जाए। तो मैं यही रिकमेंड करूंगा आप लोगों की अभी ये फ्री एप्लीकेशन है तो फटाफट से आप लोग इसे इंस्टॉल कर लो अपने डिवाइस में। हो सकता है कि अगर ये पेड हो गया तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा, ओके। तो आप लोग यहाँ पे सबसे पहले इसे इंस्टॉल कर लो और जब तक ये फ्री है तब तक आप लोग इसका एंजॉय करो। और जैसे पेड होता है तो देखते हैं कि आगे क्या क्या होता है, ये पेड भी होता भी है या फिर हंड्रेड परसेंट ये फ्री ही रहता है या फिर पेड इसमें की मैप आता है। ऐसा तो ये होगा, ये फिक्स है, क्योंकि इस वीडियो के बाद इसका डाउनलोडर्स बहुत बढ़ने वाला है। एंड जैसे ही इसका डाउनलोडर्स बढ़ेगा इसका डेवलपर यही सोचेगा कि भाई अब कैसे इधर से इनकम किया जाए। हो सकता है इसमें ऐड लगाएगा या फिर हो सकता है तो इसमें मतलब प्रो लेवल का की मैपिंग लाएगा, लाइक उसका कुछ चार्जेस करेगा, पैसे लेगा, या फिर हो सकता है तो ये एप्लीकेशन ही पेड कर देगा। तो मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इसको पहले इंस्टॉल करो एंड इसके बाद इसको पहले ट्राई करो। यहाँ पे मुझे तो ये बेस्ट लगा। अगर मैं Panda Mouse Pro को रेट करना चाहूँ तो उसको भी, वो भी एप्लीकेशन बेस्ट है, बस उसे परचेस करना पड़ता है, इसलिए मैं उसे एट आउट ऑफ टेन देना चाहूँगा। और ये वाला एप्लीकेशन फ्री है, फ्री के रहते हुए यहाँ पे बहुत सारे फीचर मिलते हैं, मैक्रो मिलता है, साथ में इसका गेम प्ले भी नेक्स्ट लेवल है, बहुत अच्छा इसमें स्टेबल सेंसी भी है और इसके साथ माउस कर्सर भी कस्टमाइजेशन है और साथ में यहाँ पे माउस का पोलिंग रेट वाला है। तो मैं इसे रेट करना चाहूँगा अभी के लिए। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से बस इसमें फास्ट इमोट का ही दिक्कत है, तो मैं यहाँ पे इसे देने वाला हूँ नाइन आउट ऑफ टेन, क्योंकि ये डिज़र्व भी करता है इतना। अगर ये इसमें लाइक फास्ट इमोट वाला आ जाए तो ये टेन आउट ऑफ टेन कहीं नहीं जाएगा इसका, अगर ये फ्री रहता है तब। यहाँ पर देखो तो ये अभी भी ये बहुत अच्छा गेम प्ले जा रहा। आप लोग यहाँ पे गेम प्ले से भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि इसका सेंसिटिविटी कितना है, स्टेबल है। देखो यहाँ पे थर्ड पार्टी भी हो चुका है इस बंदे के साथ। यहाँ पे मेरे से फाइट चल रहा था, पीछे वाला बंदा इसको ठोक के चला गया। तो यहाँ पे देखते हैं कि ये मैच भी हमारा बूया होता है या फिर नहीं। और ये मैच भाई लास्ट जोन तक आ चुका है और एक ही बंदा यहाँ पे अलाइव है। और यहाँ पे मैं इस पर डायरेक्ट रश मार देता हूँ और मैं सबसे पहले तो इसे पीक देता हूँ कि ये निकल जाए यहाँ से और मैं इसे वन शॉट मार दूँ। बट यहाँ पे ये बंदा निकलता ही नहीं है। ये देख रहे हो ग्लिच फायर दे के मुझे कुछ डैमेज दे देता है। मैं यहाँ पे वो लगा कि कुछ मैडी वैडी कर लेता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे मैं उसे भी ख़त्म कर देता हूँ, तो वो भी आप लोग देख लो। एंड इसका जितना भी अपडेटेड वर्जन है उन सभी का ट्यूटोरियल वीडियो मैं सेकंड चैनल पे अपलोड करने वाला हूँ। और मेन चैनल पे मैं ओनली लाइक न्यू एप्लीकेशन आएगा तब मैं इस पर वीडियो बनाऊँगा, या फिर कुछ चीज़ों का अनबॉक्सिंग उन सभी का मैं इस पर चैनल पर अपलोड करने वाला हूँ, या फिर गेम प्ले हो गया इस एप्लीकेशन का, या फिर इस एप्लीकेशन का जितना भी अपडेट्स है उन सभी का अपडेट को इंस्टॉल करके उसमें क्या क्या फीचर ऐड हुआ उन सभी को मैं सेकंड चैनल पे अपलोड करूंगा, तो उसे भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। और यार देखो यार मतलब इस चैनल पे मैं कुछ न्यू ट्राई करने का सोच रहा हूँ। लाइक मैंने रिसेंटली एक स्टीयरिंग व्हील का अनबॉक्सिंग किया था और भाई आप लोगों का रिस्पॉन्स मिला ही नहीं उस पर यार। मतलब इस वीडियो को देखने के बाद भाई वो वीडियो ज़रूर से देख लेना यार, मतलब बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, आप लोगों को उसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो बस आज के इस वीडियो बस इतना ही, मिलते चलो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।